नमस्कार अजन्म बात करेंगे है में जो जो समॉल फ्रेजस यदे में जा 15 य को दील सब्सक्रांग है इस यदी यहाँ करकेज़ू सब्सक्राइब अब हात में चिटचिता लगता है, तो जो कीरा होता है न जो भी वाइट फ्लै होता है, वो पीला कलर की तरफ ज्यादा आकरशित होता है, उसको लगता है ये कोई पता है, तो वो इस पे अटेक करता है और इस पे चिपकने के बाद वो निकल नहीं पाता है, इस में इस पे ग ग्यानिक तरीका है मतलब अपनी खेत को कैसे बचा सकते हैं वाइट फ्लाइ से वाइट फ्लाइ जो इस प्रेक करते हैं वह 10-15 दिन तक रहता है उसका और यह देने पर जब तक यह ट्रैप एक वार भर ना जाए यह स्ट्रिप तब तक यह कम करेगा मतलब यह स्ट्रिप अभ इसको फिर सेंज कर दें यह सस्ता भी होता उसके तुल्णा में इसका इतना मोटा पैकेट आता है दस रहेगा बीस रहेगा इसका पेकेट आता आप मार्केट में सीधे कहेंगे येलो स्ट्रिप चाहिए हमको जो खेत में लगा जाता है फ्लाई को कंट्रोल करने के लिए अब अपने दुकान पर जाएंगे येलो स्ट्रिप दीजिए और ये ब्लू कलर का भी आता है लेकिन अगर आप पपीता की खेत में रहें या फिर या तो ज्यादा और येलो और खेत में तब येलो स्ट्रिप कराएंगे येलो कलर प्र lजाथ दिया जाएगा उसका एक और फैदा है कि ये सस्ता होता है वो वे क्यामिकल इंसेक्ट ती साइड पी वनिसपत ये बहुत सस्ता होता है ये औहां का का रूप में काम करता है इसलिए यह सस्ता होता है हमारे नेचर को भी यह हर्मफुल नहीं कर पाता है इसलिए हम आपको यह recommend कर रहे हैं तो आप इसको यूज्ज करें अगर आपको यह वीडियो helpful लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे इस चैनल खेती घर को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको ऐसे amazing वीडियो मिलते रहें और आपको फाइदा होता रहें धन्यवार